और जब समय आता है तो सजा भी देती है एक एक बिंदू पर बहुत विस्तार से बहस किये उनका अपना मकसद तो संसद की गतिविटी को रोकने से ज़्यादा सफल नहीं होता और देश की जंता उनके सारे व्यावारों को काउंट करती है संसद के शीत कालिन सत्र की शुरुवात से पहले पिये मोदी ने कहा कि संसद में स्वस्त चर्चा हो जादा से जादा लोग चर्चा में अपना योगदान दे दुरभाग्य से कुछ लोगों ने अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए जिनको जनता ने आस्विकार किया है वे संसद को भी मुठी भर लोगों की हुर्दंग वाजी से नियंद्रित करने का परियास कर रहे हैं। देश की जनता उनसे सारे व्यवारों को गिनती है और समय आने पर सजा भी देती है। लेकिन दुख की बात है कि नए सांसदों के अधिकारों को कुछ लोग दबोज देते हैं। वहीं पी एन मोदी ने आगे क्या कुछ कहा देखे वीडियो। नमस्कार साथियों। सित कालिन सत्र है और माहोल भी शीति रहेगा। दोहजार चोवीस का ये अंतिम कालखन चल रहा है। देश्पुरे उमंग और उत्सा के साथ दोहजार पचीश के स्वागत की तैयरी में भी लगा हुआ है। साथियों साथ का ये सत्र अनेक प्रकार से विशेश है। और सबसे बड़ी बात है हमारे सम्विधान के या 75 साल की यात्रा, 75 साल में उसका प्रवेश, ये अपने आप में लोक्तंत्र के लिए एक बहुत ही उजवल आउसर है। और कल सम्विधान सदन में सब मिलकर के इस सम्विधान के पच्चतरवे वर्ष की उसके उत्सव की मिलकर के शुरुवात करेंगे। सम्विधान निर्माताओं ने सम्विधान निर्मान करते समय एक एक बिंदू पर बहुत विस्तार से बहस किये हैं। और तब जाकर के ऐसा उत्तम दस्तावेज हमें प्राप्त हुआ है। और उचके एक महत्वपूली काई है हमारी साउसद। हमारे साउसद भी और हमारी साउसद भी। पार्लामेंट में स्वस्थ चर्चा हो। ज्यादा से ज्यादा लोग चर्चा में अपना योगदान दें। दुर्भाग्य से कुछ लोगों ने अपने राजनितिक स्वार्त के लिए जिनको जनता ने अश्विकार किया है। देश संसद को भी मुठी भर लोगों के हुर्दंग बाजी से कंट्रोल करने का लगातार प्रयास कर रहे हैं। उनका अपना मकसद तो संसद की गतिविती को रोकने से ज़्यादा सफल नहीं होता है। अब देश की जनता उनके सारे ग्यावारों को काउंट करती हैं। और जब समय आता है तो सजा भी देती है। लेकिन सबसे ज़्यादा पीड़ा की बात ये है कि जो नए संसद होते हैं। नए विचार नए उर्जा लेकर क्या आते हैं। और ये किसी एक दल में नहीं सभी दल में आते हैं। उनके अधिकारों को कुछ लोग दबोत देते हैं। सदन में बोलने का उनको अवसर तक नहीं मिलता है। लोगतांत्रित परंपरा में हर पीड़ी का काम है आने वाली पीड़ीों को तैयार करे। लेकिन असी असी नब्बे नब्बे बार जनता ने जिनको लगातार नकार दिया है। वे न संसद में चर्चा होने देते हैं, न लोगतंत्र की भावना का सम्मान करते हैं, नहीं वो लोगों की आकांग शाहों का कोई महत्व समझते हैं, उनका उतके परती कोई दाहित्व हैं, वो कोई समझ पाते हैं। और उसका परणाम हैं, वो जनता की उमीदों पर कभी भी खरे नहीं उतरते हैं। और परिणाम स्वरूप जनता को बार बार उनको रिजेक्ट करना पड़ रहा है। उस्थानों पर अपनी भावना अपनी विचार अपने अपिक्षाएं प्रगण करने का अउसर मिला है। उसमें भी दोहजार चोबिस के लोकसभा के चुनाव के नतीजों को और अधिक ताकत दी गई है राज्यों के द्वारा। और अधिक बलप्रदान किया गया है। और अधिक समर्तन का व्याब बढ़ा है। और लोक तंतर की ये शर्त है कि हम जनता जनार दन की भावनाओं का आदर करें। उनकी आशा अपेख्षाओं पर खरा उतरने के लिए दिन रात महनत करें। मैं बार बार खास करके विपक्ष के साथियों से आगरे करता रहा हूं। और कुछ विपक्ष बहुत जिम्मेदारी से वहवार करते भी हैं। उनकी भी इच्छा रहती हैं कि सदन में सुचार रुप्थे काम हो। लेकिन लगातार जिनको जनता ने नकार दिया है। वे अपने साथियों की बात को भी दबोत देवेते हैं। उनकी भावनाओं का भी अनाधर करते हैं। लोगतंत्र की भावनाओं का अनाधर करते हैं। मैं आशा करता हूं कि हमारे नए साथियों को आउसर मिले। सभी दल में नए साथी हैं। उनके पास नए विचार है बारत को आगे ले जाने के लिए नई नई कलपनाएं हैं और आज विश्व बारत की तरफ बहुत आशा भरी नजर से देख रहा है तब हम सौसत का समय का उप्योग वैश्विक स्तर पर भी भारत के आज जो सम्मान बढ़ा है भारत का प्रती जो आकर्षन बढ़ा है उसको बल प्रदान करने वाला हमारा व्यवार रहना चाहिए विश्व के अंदर भारत को ऐसे आउसर बहुत कम मिलते हैं जो आज मिला है और भारत की संसथ से वो संदेश भी जाना चाहिए कि भारत के मद्दातां उनका लोगतंत्र के प्रती समरपन उनका संविधान के प्रती समरपन उनका संसथिये कार्य पद्ददी पर विश्वास विश्वास संसथ में बैठे वी हम सब को जनता जनारदन की इन भावनाओं पर ख़रा उतरना ही पड़ेगा और समय की मांग है हम अब तक जितना समय गवा चुके हैं उसका थोड़ा पस्चाता आप करें और उसका परिमार दिन करने का उपाई यही है कि हम बहुती तंदुरस्त तरीके से हर विशे के अनेक पहलूँ को संसथ भवन में हम उजागर करें आने वाली पीडिया भी पड़ेगी उसको उसमें से प्रेणा लेगी मैं आशा करता हूँ कि यह सत्र बहुती प्रणामकारी हो समिधान के पततर्वे वर्ष की शान को बढ़ाने वाला हो भारत की वैश्विक गरिमा को बल देने वाला हो नए साउसदों को आउसर देने वाला हो नए विचारों का स्वागत करने वाला हो इसी भावना के साथ मैं फिर एक बार सभी मान्य साउसदों को उमंग और उत्सा के साथ इस सत्र को आगे बढ़ाने के लिए निमतित करता हूँ स्वागत करता हूँ आप सब साथकों का भी